Hello everyone, welcome back. I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो आज अपने स्टार्ट करते हैं scope of audit से। <clears throat> लाइक like, अपने कहीं भी कोई भी स्टार्ट करते हैं, कोई चीज़ें कहीं घूमने जाने वाले होते हैं या फिर कोई प्लान होता है घर बनाने का या फिर आ, कुछ अदर चीज़ों का, तो स्टार्टिंग में अपने डिसाइड कर लेते हैं ओके मेरे को ये चीज़ ये Objective अचीव करना है, ये चीज़ें यहाँ जानी है, तो अपने क्या क्या चीज़ों को स्कोप में रखना है, क्या चीज़ें कवर करनी, क्या हमारा एरिया होगा चीज़ों का। तो सिमिलर सिमिलर टू that अपने audit जब स्टार्ट करते हैं, अपने डिस्कस कर ले कि हमें Objective जो होता है to express an opinion on the financial statement, तो जब वो होता है तो इन केस अपने क्या करते हैं कि आ, अपने को ये होता है कि scope of audit भी इम्पोर्टेंट होता है स्टार्ट करने पर से पहले कि audit अपनी स्टार्ट करने वाले तो उससे पहले अपने को डिसाइड करना पड़ेगा। तो ये Objective जो है अपना audit का to express an opinion on the financial statement, उसके लिए हमें क्या चीज़ ध्यान में रखनी है, क्या चीज़ ध्यान में नहीं रखनी है, मतलब कौन कौन से एरिया कवर करना है, कौन से कौन से एरिया कवर नहीं करना है। तो स्कोप अपने क्या समझने वाले हैं आज, scope of audit. ओके, तो स्कोप का पहले क्या मतलब होता है, जैसे आपने डिस्कस किए कि स्कोप का मतलब होता है एरिया और रीच ऑफ समथिंग, कि ये चीजें ध्यान में रखनी है, ये चीजें ध्यान में नहीं रखनी, कौन सा चीज है जो अपने स्कोप से आउटसाइड है, कौन सा है जो पॉइंट्स उसको स्कोप के इनसाइड है, क्या चीज कवर की ना, वो सब चीजें अपन आज कवर करने वाले हैं। ठीक है, तो पहले जो होता है कि फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क्स होती हैं उनके अकॉर्डिंगली होनी चाहिए। तो फर्स्ट पॉइंट से अपने स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट वुड बी कि इसमें जो होता है all aspects of financial statements जो होना चाहिए uh, वो स्कोप में होनी चाहिए। कि लाइक I would say कि पीएनएल का ऐसा ना हो कि बस पीएनएल का आइटम चेक कर लिया, कुछ चीज़ें एक दो चीज़ें पीएनएल से चेक कर ली, इनकम स्टेटमेंट बैलेंस शीट से अगेन कुछ चीज़ें चीज चेक कर ली है देन uh, छोड़ दिया, ऐसा नहीं होता। Audit में जो होता है all aspects of financial statements और फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन, आप मैं जो कहूँगी वो सारी चीज़ें कवर होनी चाहिए। अगर फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन में कोई ऐसा पॉइंट है जिसकी वजह से कोई चीज़ें हैं जिसकी वजह से वो अफेक्ट कर रही है फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन को, फाइनेंशियल स्टेटमेंट को अफेक्ट कर रही है, तो वो auditor को अपने स्कोप में लेना पड़ेगा। एग्जाम्पल लेते हैं, अपने कुछ सालों पहले अपना कोविड आया हुआ था, ठीक है। कोविड आने से बहुत सारे एंटिटीज के गोइंग कंसर्न पे इफेक्ट पड़ा, लाइक वो चलेगी कि नहीं बहुत ज़्यादा दिन, बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट सबके लाइफ में हुआ। सिमिलरली इन जो कंपनीज है, ऑर्गेनाइजेशन है, उनके जो उनके बिजनेस पे भी इफेक्ट पड़ा। तो इस एग्जाम्पल एक वही हुआ कि auditor जब audit करता है तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे जो फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन पे जो इफेक्ट पड़ती है अदर आउटसाइड चीज़ें उसको भी कवर करनी है। जैसे कोविड का अपने एग्जाम्पल ली उससे फाइनेंशियल स्टेटमेंट में पॉइंट का वो इफेक्ट पड़ता है तो उसको भी ध्यान में रख कर रख, रखना है। जब अपने एक्चुअल लाइफ में जब अपने स्कोपिंग करते हैं, जब अपने audit करने जाते हैं, तो उसमें क्या होता है कि स्टार्टिंग में जब प्लानिंग फेज होता है हमारा, तो उसमें क्या करते हैं, अपने ट्रायल बैलेंस लिए, अपने देखते हैं अदर जो मार्केट में चीज़ें कंपनीज रिलेटेड चल रही हैं वो सब चीज़ें तो अपने को ध्यान में रखना है। अपने को बैलेंस शीट में अपने क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं स्कोपिंग। स्कोपिंग में क्या होता है, वही चीज़ें important area, material area on the basis of materiality, other factors अपने डिसाइड करते हैं कि ये चीज़ें को अपने ये एरियाज को अपने कवर करते हैं, क्या चीज़ पे अपने को डिटेल टेस्टिंग परफॉर्म करनी है, क्या चीज़ पे अपने को बस नॉर्मल risk assessment परफॉर्म करना है। ये ज़्यादा कुछ सोचने की ज़रूरत नहीं, बट वही चीज़ें वही बस बताने की मैं कोशिश कर रही हूँ कि स्टार्टिंग में अपने को स्कोप में क्लियर रखना होता है कि ये चीज़ें अपने को टेस्ट, सो that अपने आगे जाके ये ना हो जाए कि भटक ना जाए कि मेरे को किधर किस डायरेक्शन में जाना है, किस डायरेक्शन में नहीं जाना है। अपना एरिया क्लियर होना, डिफाइंड होना चाहिए कि अपने को ये टेस्ट करना है, ये टेस्ट नहीं करना है। तो वो जब अपने आ, सीखेंगे कि कैसे होता है, कैसे नहीं होता है, कौन सा आ, होता है। बट अभी के लिए I would say वही ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं, बट वही है कि ट्रायल बैलेंस या स्टार्टिंग में जो प्लानिंग फेज होता है उसमें audit में अपने डिसाइड कर लेते हैं कि डिफाइंड एरिया की ये चीज़ें कवर करनी है और आ, मतलब it should include everything, मतलब ऐसा नहीं हो कि कुछ चीज़ें छूट जाएं, तो वो अपने स्कोप में accordingly all aspects of financial statement देखते हैं। नेक्स्ट आता है कि ये इसमें अपना क्या होता है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट में reliability and sufficiency of financial information. दूसरा क्या हुआ अपना, रिलायबिलिटी, ठीक है, रिलायबिलिटी एंड क्या था, सफी सफिशिएंसी, ठीक है। ये जो अपने फाइनेंशियल स्टेटमेंट में जो audit अपने करते हैं, audit के बहुत सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स होते हैं। फॉर एग्जांपल अपन लेते हैं कि अपने रेवेन्यू टेस्टिंग कर रहे हैं। रेवेन्यू टेस्टिंग में क्या क्या करेंगे, फिर अपने जनरली चेक करते हैं कि रेवेन्यू का प्रॉपर इनवॉइस क्या है कि नहीं, जो कस्टमर का नेम है उस पर सही है कि नहीं, डेट सही है कि नहीं, जो रेट लिखा हुआ है, जो आइटम जो सेल किए हैं उसमें वो प्रॉपरली लिखा हुआ है कि नहीं, जो शिपिंग डॉक्यूमेंट है वो चीज़ें हैं कि नहीं। तो ये मैं क्या बोलूँगी, अगर कोई कोई भी एरिया अपने स्टार्ट करते हैं auditing के लिए तो अपने को देखना पड़ता है कि सफिशिएंट डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल हैं कि नहीं, वो चीज़ें वो एरिया को टेस्ट करने के लिए। तो auditor का ये भी स्कोप में इंक्लूड होता है कि reliability and sufficiency of financial information जो होती हैं उनको चेक करना। तो ये चीज़ें ऐसा नहीं होता है कि मतलब कहीं डिफाइंड है, डिफाइंड होती हैं, बट ये अगेन जो auditor का जजमेंट जो होता है, नॉलेजमेंट जो नॉलेज होती है, प्रोफेशनल एक्सपीरियंस जो होता है, उसके बेसिस पे वो डिटरमाइन करता है, डिसाइड करता है कि ये डॉक्यूमेंट जो है, सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट जो है, फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन जो है वो रिलायबल एंड सफिशिएंट है कि नहीं। रिलायबिलिटी भी अगेन हम आते हैं तो रिलायबिलिटी बहुत सारे फैक्टर्स पे कवर करती, डिपेंड करती है कि जैसे फॉर एग्जांपल अपन लेते हैं कि कोई अगर मैनुअल चीजें हैं, एक पेज, पेज, पेज पे आपको किसी ने लिख के दे दिया कि 500 का कोई एक्सपेंस हुआ, proper manual invoice, proper invoice नहीं है, मतलब डिजिटल, डिजिटल इनवॉइस नहीं है, मैनुअल इनवॉइस, तो अपने डेफिनेटली वो क्या होता है auditor के लिए वो रिलायबल चीज़ें नहीं होती हैं, उस पर ये थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है रिलाई करना, राइट। वो मैनुअल जो पेपर पेज पे दिया हुआ है, अगेन जो होता है कि आगे जाके, जाके आप पढ़ेंगे ये क्या क्या चीज़ों पे रिलायबिलिटी, अ, जो बढ़ती हैं, क्या चीज़ पे कम होती है। एक है अदर पॉइंट की लाइक, अ, अगर आप जो इन्फॉर्मेशन जो होती है, एविडेंस जो होती है अपनी डायरेक्टली थर्ड पार्टी से लेते हैं तो उसकी रिलायबिलिटी डेफिनेटली ज़्यादा होती है, क्योंकि थर्ड पार्टी मैनिपुलेट करके चीज़ें नहीं बताएगी, जो सही है वही बताती है। अगर मैनेजमेंट से कोई चीज़ें लेने जाते तो पॉसिबिलिटी रहती है कि चीज़ें कुछ ऊपर नीचे कर दे, गलत चीज़ें बता दे, एडिट कर दे, या फिर बहुत सारी चीज़, बट थर्ड पार्टी से आप लोग तो आपको ये रहेगा अच्छा नहीं रिलायबल है, बिकॉज वो कुछ चेंज नहीं करेंगे। तो वही है कि, अ, स्कोप में ये ध्यान में भी रखना है कि अपने को जो, अ, जो इन्फॉर्मेशन ले रही है वो प्रॉपरली रिलायबल हो और सफिशिएंट हो, जो जो चीज़ें अपने को audit करने के लिए चाहिए होती हैं वो होनी चाहिए। Okay, coming to third point. Third point में क्या होता है, प्रॉपर डिस्क्लोजर। ठीक है, प्रॉपर डिस्क्लोजर में अपने क्या पढ़े थे <clears throat> आप आगे भी पढ़े थे अपने कि बैलेंस शीट में और फाइनेंशियल स्टेटमेंट में चीजें जो होनी चाहिए वो क्लियर एंड अनएम्बिगुअस होनी चाहिए। ठीक है, तो अगेन यहाँ पे अपने देखते हैं कि जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो बनाई हुई है वो जो मैनेजमेंट ने जो बनाया है वो कौन से, ये तो होता है कि प्रिपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो होती है ना वो मैनेजमेंट की किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी हो गई ये, अ, फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना। बट auditor का काम क्या है, जिस बेसिस पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट मैनेजमेंट ने बनाया है, अकाउंटिंग कौन से अकाउंटिंग प्रिंसिपल फॉलो किए हैं, सही किया है कि नहीं, वो चीज़ें कुछ गलत बेसिस पे तो नहीं कर दी गई हैं, मोटिव क्या है उसका, जो, अ, फाइनेंशियल स्टेटमेंट में चीज़ें वो हिस्टोरिकल डेटा पे है कि नहीं, ऐसा तो नहीं है कि चीज़ें कुछ हुई नहीं है उसके बेसिस पे वो चीज़ें फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाई गई हैं। जो चीज़ सपोज कोई मैनेजमेंट ने किसी चीज़ का जजमेंट लिया कि मुझे, अ, इन्वेंट्री में भी अगर, अ, एक होता है कि वैल्यूएशन करने का, कि इन्वेंट्री में बहुत सारे मेथड्स होते हैं वैल्यूएशन के, like first in first out, um, other FIFO, last in first out, average. तो अगर किसी ने, अ, मैनेजमेंट ने कोई, अ, पॉलिसी ली है तो प्रॉपर बेस होना चाहिए उसका कि ये है सही है कि नहीं, अ, जो तो auditor का काम क्या है ये चीज़ें भी देखना कि मैनेजमेंट जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाया है उसने वो प्रॉपर डिस्क्लोजर है, उसमें चीज़ें दी हुई हैं, जो अकाउंटिंग प्रिंसिपल फॉलो किए हैं वो सही है कि नहीं, कुछ, अ, क्लियर इन्फॉर्मेशन फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे दिया हुआ है कि नहीं, तो ये सब चीज़ें स्कोप में कवर करते हैं। ठीक है, तो अपने फटाफट डिस्कस कर लेते हैं क्या क्या स्कोप में आपने कवर किया। फर्स्ट क्या था, ऑल एस्पेक्ट्स। सेकंड क्या था आपका? रिलायबल एंड सफिशिएंसी। थर्ड क्या हो गया आपका? थर्ड हो गया डिस्क्लोजर। ठीक है, ये चीजें अपने आप क्या करते हैं, इंस्टीट्यूट का जो मैट दिया हुआ है उससे अपने एक बार देख लेते हैं। ओके, तो कमिंग टू <clears throat> अपने देखिए coverage of all aspects of क्या बोले अपने, ये जो अपने रीड किए थे यहाँ पे ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ एंटिटी जो है वो अपने देखे थे, मतलब कुछ चीजें मिस नहीं होनी चाहिए, स्टार्टिंग में ही अपने, अपने को स्कोप में डिफाइन हो जानी चाहिए कि ये चीजें हैं, ये चीजें टेस्ट करनी है, ये चीजें नहीं टेस्ट करनी। Adequately to cover all aspects of the entities relevant to financial statement. ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट क्या था, रिलायबिलिटी एंड सफिशिएंसी। अपनी डिटेल में देखें कि, अ, जो auditor है उसको रीजनेबली वो होना चाहिए, सेटिस्फाई होना चाहिए कि इन्फॉर्मेशन जो भी है, अ, जो भी चीज़ें देख रहा है, अ, जो, अ, डिटेल जो जिसके बेसिस पे अकाउंट, अ, अ, टेस्टिंग कर रही है, सोर्स डेटा जो है, अपने एग्जाम्पल लिए थे रेवेन्यू टेस्टिंग का, वो चीज़ वो क्या है, रिलायबल एंड सफिशिएंट है कि नहीं प्रिपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट के लिए, जिसके बेसिस पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाई गई वो रिलायबल एंड सफिशिएंट है कि नहीं। ये अगेन अपने डिस्कस किए थे कि, अ, इसके लिए कुछ सेट वो नहीं है, मैनेजमेंट, अ, auditor के जजमेंट और प्रोफेशनल एक्सपीरियंस के बेसिस पे वो डिसाइड लेता है, डिसाइड करता है कि ये चीजें सही है या गलत है। ठीक है, रिलायबल है नहीं है, ये सब चीजें अपने ध्यान में रखते। थर्ड पॉइंट अपना क्या था, प्रॉपर डिस्क्लोजर ऑफ, क्या था, proper disclosure of financial information. ठीक है, तो वही दिख रहा है कि फाइनेंशियल से प्रॉपरली डिस्क्लोज किया हुआ है कि नहीं, जो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है, जो स्टेक होल्डर्स के लिए, हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट होना चाहिए समझने के लिए, जो वैलिड पॉइंट्स हैं, वो सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट नोट्स टू अकाउंट्स या फाइनेंशियल स्टेटमेंट में किया हुआ है कि नहीं। अकॉर्डिंगली अपने देखते हैं कि, अ, जजमेंट लेना, मैनेजमेंट में जो हमने डिस्कशन किया कि मैनेजमेंट का रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है फाइनेंशियल प्रिपरेशन का, जो मैनेजमेंट ने, अ, वो लिए होते हैं अप्रोप्रिएट अकाउंटिंग पॉलिसीज लेते अपने एग्जाम्पल डिस्कस किए इन्वेंट्री का, वो सही है कि नहीं। एंड अपने क्या था, अ, जो हिस्टोरिकल बैलेंसेस का भी अपने बात किए थे कि, अ, हिस्टोरिकल डेटा जो है उसके बेसिस पे, उसका क्या है कि उसके बेसिस पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट का बनाया हुआ है कि नहीं। तो यहाँ पे अपन देख रहे हैं, जैसे <clears throat> यहाँ पे अपन देखेंगे कि यहाँ पे फाइनेंस हिस्टोरिकल फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन की बात की हुई है, जिसके बेसिस पे लिखा हुआ है कि जो एंटिटीज का अकाउंटिंग सिस्टम है जो बनाया हुआ है वो प्रॉपरली, एग्जांपल यहाँ पे दिया हुआ है कि परचेज एंड सेल्स जो है रिफ्लेक्टेड, वो जो हिस्टोरिकल जो बैलेंस जो हो चुकी है जो पास्ट में इवेंट और ट्रांजेक्शन, उसी के बेसिस पे फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाए। ओवरऑल यही है कि प्रॉपर डिस्क्लोजर जो जो इम्पोर्टेंट है as per financial reporting frameworks और जो मैनेज और जो स्टेक होल्डर्स के लिए हमारे लिए जो रेलिवेंट इन्फॉर्मेशन वो प्रॉपरली क्लियर एंड अनएम्बिगुअसली डिस्क्लोज किया हुआ है कि नहीं फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, ठीक है। तो ये सब चीजें स्कोप जो होता है audit करने से पहले अपने आप अपने को क्या होता है कि स्टार्टिंग में ही डिफाइन कर दिया जाता है एरिया में क्या इंक्लूड करना है, क्या टेस्टिंग करनी है, क्या टेस्टिंग नहीं करनी है, ठीक है। अभी अपने क्विकली कवर क्या करते हैं कि जो स्कोप में हमने अभी तो देख लिया कि क्या चीजें कवर करना है आपको, स्कोप में कवर करनी है आपको। अभी इंपॉर्टेंट है कि स्कोप में क्या चीजें कवर नहीं करनी है। जस्ट अ सेकेंड, हम्म, तो अपने को देखना है क्या चीज करना है। तो यहाँ पे अपने अगर रीड करेंगे तो लिखा हुआ auditor is not expected to perform certain, sorry just give me one second, हाँ, not expected to perform certain duty जिसमें वो एक्सपर्ट नहीं है। जैसे अपने एग्जांपल लेते हैं वैल्यूएशन, हमें वैल्यूएशन की बहुत ज़्यादा एक्सपर्टीज नहीं है, हमें हमें नहीं पता है कि बिल्डिंग अगर है किसी की बैलेंस शीट में तो उसकी वैल्यू कितनी होगी, उसकी उसकी लाइफ कितनी है। तो ये चीज़ पे हम कमेंट नहीं करेंगे। As an auditor we are not going to comment on like valuation और मे बी अदर चीज़ें लाइक इन्वेस्टमेंट का बहुत कॉम्प्लेक्स है, उसका कुछ है वैल्यूएशन करना, उसका अपन नहीं कर पाएँगे, उसमें हमें हमारी कोई वो भी नहीं, बिकॉज हम उस फील्ड में एक्सपर्ट नहीं है। तो ये सब चीज़ें audit में कवर नहीं। अगर नीचे जाके अपने देखें कि audit का जो है, audit का पर्पस ऐसा है कि देखना है कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो है फ्री फ्रॉम मटेरियल मिस स्टेटमेंट नहीं है कि नहीं, जो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क है उसके अकॉर्डिंगली वो बनाया हुआ है कि नहीं। Audit is not investigation और निगेटिव चीज़ों से ध्यान में देके चलती है कि अपना ऐसे नहीं है कि audit में कुछ ना कुछ गलत होगा ही, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। तो अगेन इससे हम लोग को कंफ्यूज नहीं करना है कि audit audit जो है वो इन्वेस्टिगेशन होता है। इन्वेस्टिगेशन में अगर हम देखते हैं तो क्या होता है कि गोल होते हैं कि कुछ फ्रॉड हुआ उसको इन्वेस्टिगेट करना, तो उसी डायरेक्शन में जाता है कि हमें उसी चीज़ को देखना है डिटेल में, इन्वेस्ट वो फ्रॉड निकालना है। तो वही यहाँ पे अगर हम नीचे देखते हैं कि तो क्या बोला है, audit is not an official investigation. इसमें क्या होता है, वही नहीं देखते हैं कि, अ, कुछ र-, गलत चल रहा है कि, तो निगेटिव माइंड से निगेटिव अपना नहीं रहता है। बट audit में क्या है, अपने को जस्ट चेक करना है कि सब चीज़ें सही चल रही हैं कि नहीं, कुछ गलत चीज़ें नहीं है। नीचे में अगेन अपने देखते हैं कि audit is distinct from investigation. अपने देख ही लिए थे इन्वेस्टिगेशन में बहुत क्रिटिकल एग्जामिनेशन, बहुत डीपली एक ही चीज़ स्पेशल पर्पज, जैसे हमने डिस्कस किया था कि फ्रॉड कुछ चल रहा है कि नहीं, उसके बेसिस को ध्यान में रख के उसी को प्रूव करने की कोशिश की जाती है कि फ्रॉड है कि नहीं है। बट audit के केस में वैसा बिल्कुल नहीं होता है। अपना तो गोल क्लियर है कि, अ, मतलब और चेक करना है फाइनेंशियल स्टेटमेंट को कि सब कुछ चीज़ें चाहे चल रही हैं। अगेन यहाँ पे अपने देख लेते हैं कि Objective जो अपने डिस्कस ही किए थे कि objective on the other hand जो Objective of audit होता है वो क्या होता है कि, अ, रीजनेबल एश्योरेंस प्रोवाइड करना है फाइनेंशियल स्टेटमेंट का, whether financial statement as a whole are free from material misstatement और नॉट। और जो होता है कि, अ, जो फाइनेंशियल रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क के अकॉर्डिंगली, अ, ये फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाई हुई है कि नहीं। तो scope में, अ, यही इतना ही चीज़ अपने को कवर करना है, क्या चीज़ इंक्लूड करना है, क्या चीज़ नहीं इंक्लूड करना है। बहुत बेसिक इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये scope जो होता है, जो फाइनेंस, अ, ये audit करने से पहले अपन करते हैं, प्लानिंग फेज में करते हैं, जस्ट टू मेक श्योर कि कुछ चीज़ें और ड्यूरिंग द audit कुछ चीज़ें मिस ना हो जाए, considering all the important factor related to financial statement and other, uh, other points related to financial statement. जैसे अपनी बात की कोविड का, अदर कोई इंपॉर्टेंट गवर्नमेंट का लॉ एंड रेगुलेशंस, uh, किसी पर्टिकुलर इंडस्ट्री ऑर्गेनाइजेशन को लेके आती है तो उसको भी चीज़ों को कवर रखनी करनी है। एंड देन मेक श्योर करना है कि, uh, रिलायबल एंड सफिशिएंट, uh, इंफॉर्मेशन और सोर्स डेटा हो और प्रॉपरली चीज़ें फाइनेंशियल स्टेटमेंट में डिस्क्लोज हो। एंड देन ये सब चीज़ें, एंड देन अपने देखिए कि क्या चीज़ को बहुत डिटेल में इन्वेस्टिगेशन और ये सब में नहीं जाना है, अपने scope को लिमिटेड रखना है, ना ज़्यादा करना है ना बहुत कम करना है, प्रॉपरली जितना audit के लिए ज़रूरत है उतना ही करना है। चलो आज के लिए इतना ही, हैव अ गुड डे।